एक समय की बात है, एक गाउं में मोहन नाम का एक नौजवान रहता था। एक दिन मोहन अपनी पत्मी राधा से कहता है। अरे भाग्यवान, अभी हमारी इतनी आमदनी नहीं है कि हम कोई नौकर रख सके। इतना कहकर मोहन घर से चला जाता है। फिर अगले दिन से मोहन रोज सुबह जल्दी उठकर अपने लिए खाना बनाने लगता है। जब खाना बना ही रहा हूँ, तो घर के सभी लोगों के लिए बना लेता हूँ। फिर मोहन रोज सुबह सब के लिए खाना बनाता और शहर में काम करने चला जाता। दूसरी तरफ राधा घर में सारा दिन आराम करती और घर के बाकी काम अपनी सास से करवाती। ए भगवान, ये बुढ़ाबे में तु मुझसे किस जनम का बदला ले रहा है। जो ऐसी बहु को मेरे पले बांध दिया है। फिर कुछ दिनों बाद राधा मोहन से नई साड़ी और गेहनों की जिद करती है। मोहन उसे समझाने की कोशिश करता है कि वो अभी ये सब खरीदने में असमर्थ है। लेकिन राधा नहीं मानती और राधा के रोज रोज के नकरों से तंग आकर मोहन गुसे में घर से निकल जाता है। कब वो जंगल में पहुँच जाता है उसे भी पता नहीं चलता। तब ही एक चुडैल की नजर मोहन पर पड़ती है। अरे मैं तो घर से बहुत दूरा गया हूँ। ओहो राध भी बहुत हो गई। घर में सब परिशान हो रहे होंगे। फिर मोहन वापस अपने घर की और चल पड़ता है। चुडैल भी मोहन का पीछा करते करते उसके घर तक पहुँच जाती है। फिर मोहन अपने घर पहुँच कर दर्वाजा खट खटाता है। तब ही उसकी राधा दर्वाजा खुलती है। उसके चेहरे की मुस्कान देख मोहन को थोड़ी हैरानी होती है। फिर राधा कहती है। मुझे माफ करती जीजी, मुझसे गल्ती हो गई। मैं भूल गई थी कि औरत का असली गहना उसका पती होता है। आगे से मैं आपको कभी नौराज नहीं करूंगी। राधा को अपनी गल्ती का एसास हो गया है, ये देखकर मोहन उसे माफ कर देता है। फिर अगले दिन से राधा रोज सबेरे उठकर मोहन के लिए खाना पकाती, घर के सारे काम करती, साथी साथ अपनी सास ससुर की खुब सेवा करती। अपनी पत्नी में आए इस परिवर्तन को देख, मोहन की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। एक दिन राधा की सास राधा से कहती है, बहु, आज मैंने घर में हवन रखा है, बाबाजी किसी भी वक्त आते होंगे, तो सब तयारी करके रख दे। जी माजी। फिर थोड़ी देर बाद बाबाजी अपने चेले के साथ उनके घर पर आते हैं। अलक निराइंजन। आएए आए बाबाजी, मैं आपका ही इंतजार कर रही थी। फिर बाबाजी हवन की तैयारी शुरू करते हैं, और मोहन और राधा को हवन में बैठने के लिए कहते हैं। मोहन तो वहाँ आकर बैठ जाता है, लेकिन राधा वहाँ आने से मना कर देती है। तब मोहन राधा से कहता है। अरे भागयवान, अचानक तुम्हें क्या हो गया। तभी बाबाजी को राधा पर कुछ संदे होता है। अलक निरैंजन, मा जी, तुम्हारे बहु के हाव भाव देखकर मैं पहले ही समझ गया था कि इसके अंदर किसी चोडैल का वास है। बाबाजी क्रोधित होकर कहते हैं। सच सच पता, कौन है तू? वरना अभी तुझे जला कर बस्म कर दूँगा। फिर बाबाजी जोर-जोर से मंत्र पढ़ना शुरू कर देते हैं। तब ही अचानक राधा की आवास बदल जाती है और वो बाबाजी को हाथ जोड़ कर कहती है। नहीं नहीं मुझे छोड़ दीजे, मैं एक चुड़ेल हूँ, मैं रोज मोहन को जंगल से गुजरते हुए देखती थी, मैं मोहन की सुन्दरता पर मोहिद हो गई थी। फिर मैंने देखा कि राधा मोहन और अपने सास सुसुर को दिन राध परेशान करती है। और एक दिन मौका पाकर मैंने राधा के शरीर में प्रवेश कर लिया, मुझे कुछ मत करना, मैं अभी एक घर चोड़ कर चली जाती हूँ। फिर हवा का एक तेज जोका उस घर से बाहर चला जाता है, और राधा बेहोश होकर नीचे गिर जाती है। कुछ समय बाद राधा को होश आता है। सारी असलियत जाने के बाद राधा को अपनी गलती का एसास हो जाता है। अच्छा बरताव करना चाहिए और अपना हर फर्स निभाना चाहिए। दोस्तों हमें उमीद है कि आपको हमारी ये कहानी पसंद आये होगी। तत्या हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। और हाँ, वीडियो लाइक और शेर करना मत भूलिएगा। बाइबाइ।